नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel Akshit astro master में। मेरे वृश्चिक लगन और वृश्चिक राशि वाले दोस्तों, कैसे हो? दोस्तों, आपका लगन या राशि दोनों में से कोई वृश्चिक है तो यह वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, नव वर्ष 2022 में आपकी राशि पर बन रही ग्रह गोचरीय स्थिति बहुत ही शुभ और महत्वपूर्ण परिवर्तन लेकर आएगी। खासकर धन की स्थिति अति उत्तम बनी हुई है। खूब धन बरसेगा। धन के आवागमन से पिछले वर्षों से मन में दबी कुचली इच्छाएं पूर्ण होती दिखाई देंगी। धन से संबंधित कोई इच्छा अधूरी नहीं रहेगी। जमा पूंजी में वृद्धि होगी। जैसे जैसे वर्ष व्यतीत होता जाएगा, आपका आर्थिक ग्राफ ऊपर की ओर बढ़ता जाएगा। पिछले समय में जिन जिन परेशानियों और चुनौतियों का सामना करना पड़ा था, अब नव वर्ष में वह परेशानियां और चुनौतियां एक एक करके दूर होती जाएंगी। भाग्य, धन, लाभ, संतान सुख, संपत्ति और स्वास्थ्य सब कुछ प्राप्त होगा। खासकर अप्रैल मास के बाद धन, ज्ञान, सुख और संतान कारक गुरु की फुल कृपा आप पर बरसेगी। अप्रैल और मई मास के दौरान हर प्रकार के सुखों का उपभोग करेंगे। नव वर्ष 2022 में लक्ष्मी माँ की विशेष प्रसन्नता प्राप्त होने जा रही है तथा इस वर्ष जीवन की जटिलताएं दूर होती दिखाई देंगी। दोस्तों, आर्थिक उन्नति और समृद्धि के मामले में विचार करें तो यह वर्ष बहुत ही उत्तम और यादगार रहेगा। एक नजर डालें नव वर्ष में आपकी राशि पर बन रही ग्रह गोचरीय स्थिति पर तो लंबी अवधि तक एक ही राशि में गोचर करने वाले ग्रहों में से गुरु और राहु केतु का राशि परिवर्तन इस वर्ष बहुत ही बड़ी राहत लेकर आएगा। अप्रैल मास तक ग्रहों की यथास्थिति बनी रहेगी। शुरुआत करें गुरु से तो 13 अप्रैल तक गुरु चतुर्थ भाव पर ही गोचरस्थ रहेंगे। चतुर्थ भाव पर गुरु के मिले जुले परिणाम देखने को मिलेंगे। अपने ही भाव पंचम भाव से गुरु का द्वादश स्थान पर संचार संतान क्षेत्र से कोई चिंता परेशानी पैदा कर सकता है। संतान के संबंध में कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेने जा रहे हैं तो 13 अप्रैल के बाद का समय अधिक बेहतर है। या किसी भी प्रकार का कोई नया निवेश भी करने जा रहे हैं तो कुछ समय के लिए टाल दें। 13 अप्रैल के बाद करना अधिक बेहतर और लाभप्रद रहेगा। इस समय परिस्थितियां हर प्रकार से आपके पक्ष में है, क्योंकि 13 अप्रैल को गुरुदेव राशि परिवर्तन कर पंचम भाव अपने ही भाव में प्रवेश कर जाएंगे। पंचम भाव पर गुरु का गोचर बहुत उत्तम है। इस भाव पर गुरु आपको पुराने जन्म में किए पुण्य के कार्यों का शुभ फल देने आए हैं। दोस्तों, पंचम भाव पर गुरु का अपनी ही राशि में गोचर शुभता में और अधिक वृद्धि करेगा। पिछले कुछ समय से संतान के संबंध में कोई परेशानी है तो अब उस परेशानी से भी छुटकारा मिलेगा। संतान सुख में वृद्धि होगी। संबंधों में स्नेह एवं मधुरता बढ़ेगी। संतान से संबंधित अधूरे पड़े कार्य पूर्ण होंगे। इस अवधि में संतान क्षेत्र से कोई सुखद समाचार प्राप्त हो सकता है। संतान सफलता एवं उन्नति के मार्ग पर अग्रसर होगी तथा आपकी आज्ञा का पूर्ण पालन करेगी। सद्गुणों में वृद्धि होगी। अप्रैल मास के बाद संतान के इच्छुक नवदंपतियों की इच्छा पूर्ण के प्रबल योग बन रहे हैं। घर में नए मेहमान का आगमन होगा। पंचम का गुरु आपको मानसिक रूप से मजबूत बनाएगा। कैसी भी विपरीत परिस्थिति हो जाए, आप धैर्य नहीं खोएंगे। शांत, निर्मल और स्थिर बुद्धि का परिचय देंगे। सूझबूझ, विवेक और तर्क शक्ति में वृद्धि होगी। क्रिएटिविटी संबंधी कार्य करने वाले दोस्तों की क्रिएटिविटी में कमाल का निखार देखने को मिलेगा। आपकी राशि के लिए गुरु पंचम भाव के साथ धन भाव के स्वामी भी हैं, इसलिए इस अवधि में संतान, बुद्धि और क्रिएटिविटी संबंधी कार्यों से प्रचुर मात्रा में धन लाभ के योग बनेंगे। निवेश कार्यों से लाभ होगा। दोस्तों, इस अवधि में संतान के नाम से किया गया कोई निवेश आगे जाकर बहुत ही लाभप्रद साबित होगा। शेयर बाजार से जुड़े दोस्तों के लिए भी गुरु की यह स्थिति बहुत उत्तम है। पास पड़े पुराने समय के ठंडे तथा मंदे पड़ चुके शेयरों में भी एक उम्मीद की नई किरण जागेगी तथा शेयरों में अचानक से उछाल देखने को मिलेगा। जन्म कुंडली में भी गुरु की स्थिति उत्तम है तो सोने पर सुहागे जैसा है। अवश्य ही समय की शुभता उन्नति के अवसर प्रदान करेगी। कुटुंब में भी सुख, शांति, प्रसन्नता एवं आनंद का अनुभव करेंगे। अप्रैल मास के बाद का समय प्रेमी जनों के लिए भी अति उत्तम है। प्रेम संबंधों में सकारात्मक मोड़ आएगा। परस्पर पुराने मतभेद और गिले शिकवे दूर होंगे। प्रेम संबंध मधुर, मजबूत तथा पक्के रूप से स्थापित होंगे। गुरु के प्रभाव से प्रेम संबंधों में पवित्रता, पारदर्शिता, निस्वार्थ निष्ठा एवं ईमानदारी देखने को मिलेगी। प्रेमी जन एक दूसरे की भावनाओं और विचारों का आदर करेंगे। विद्यार्थियों की शिक्षा के प्रति रुचि उत्पन्न होगी तथा वह शिक्षा अनुसंधान क्षेत्र और प्रतियोगी परीक्षाओं में बहुत अच्छा कार्य करेंगे। हर क्षेत्र में सफलता मिलेगी। गुरु के आशीर्वाद से यश, कीर्ति तथा प्रतिष्ठा चारों तरफ फैलेगी। आपकी बौद्धिक योग्यता, ज्ञान और कौशल की लोग प्रशंसा करेंगे। दोस्तों, पंचम भाव पर गोचरस्थ गुरु की बहुत ही महत्वपूर्ण भावों पर दृष्टि पड़ेगी तथा इन भावों से संबंधित भी बहुत ही शुभ फल देखने को मिलेंगे। पंचम भाव से गुरु की प्रथम, नवम और एकादश भाव पर दृष्टि पड़ेगी। प्रथम भाव अर्थात आपकी राशि पर दृष्टि शारीरिक आरोग्यता प्रदान करेगी, शरीर निरोग रहेगा। स्वास्थ्य संबंधी कोई छोटी मोटी परेशानी से जूझ रहे हैं तो उस परेशानी से काफी हद तक छुटकारा मिलता हुआ दिखाई देगा। मन में अच्छे विचार आएंगे, विचारों में शुद्धता के साथ सोच सकारात्मक रहेगी। पिछले समय से केतु के राशि पर गोचर करने के कारणवश आपके विचारों में जो नकारात्मकता थी अब उसमें काफी हद तक कमी आएगी और आप जीवन के सकारात्मक पहलुओं पर अधिक ध्यान देंगे। गुरु के तेज से आपके सौंदर्य में गजब का आकर्षण देखने को मिलेगा। दोस्तों, नवम भाव पर गुरु की दृष्टि आपके भाग्य के दरवाजे खोल देगी। भाग्य के सहयोग में महसूस हो रही कमी दूर होगी। भाग्य की प्रबल शक्ति प्राप्त होगी। भाग्य अब आपको गुरु उच्च दृष्टि से देखेंगे। इस दृष्टि से आपका भाग्य बुलंद होगा। आपके अधिकांश कार्य भाग्यबल से ही पूर्ण हो जाएंगे। ईश्वरीय शक्ति और धर्म पर आस्था बढ़ेगी। धर्म से संबंधित कार्यों में बढ़ चढ़कर भाग लेंगे। कुटुंबीजनों के साथ किसी धार्मिक समारोह में सम्मिलित होने के अवसर प्राप्त हो सकते हैं। दोस्तों, एकादश भाव पर गुरु की दृष्टि हर प्रकार से लाभप्रद है। विभिन्न प्रकार के लाभ प्राप्त होंगे। यह दृष्टि आपकी आर्थिक स्थिति को मजबूत बनाने का कार्य करेगी। आपकी एकाग्रता भी अपने आय संबंधित लक्ष्यों पर बनी रहेगी। नए मित्र बनेंगे, पुराने मित्र भी सहायता करने के लिए तत्पर रहेंगे तथा मित्रों के माध्यम से भी लाभ के अवसर पैदा होंगे। बड़े भाई बहनों के साथ संबंधों में स्नेह एवं मधुरता बढ़ेगी। आप किसी भी कार्य से संबंधित क्यों ना हो, यह दृष्टि आपकी आय, उन्नति और सफलता को बल प्रदान करने वाली साबित होगी। आय में वृद्धि होगी, व्यय में कमी आएगी, बैंक बैलेंस बढ़ेगा। आर्थिक स्थिति की मजबूती से आप जोश, उत्साह और प्रसन्नता में रहेंगे। आय बढ़ाने के लिए इस समय आप अपने भावी कार्य के साथ साथ आय के अन्य स्रोतों पर भी कार्य कर सकते हैं। दोस्तों, कुल मिलाकर नव वर्ष में अकेला गुरु ही काफी है आपका बेड़ा पार करने के लिए। बात करें राहु एवं केतु की तो 12 अप्रैल तक दोनों की यथास्थिति बनी रहेगी। केतु आपकी राशि में गोचर करेगा तो राहु सप्तम भाव पर गोचर कर रहा है। सप्तम भाव पर राहु का गोचर नकारात्मक ऊर्जा पैदा कर रहा है। दोस्तों, राहु के गोचर से दाम्पत्य सुख में कमी महसूस हो रही है। जीवन साथी के साथ मन मुटाव और मतभेद पैदा हो रहे हैं, परंतु अब कुछ ही मास शेष बचे हैं इस गोचर के।
बारह अप्रैल को राहु केतु राशि परिवर्तन कर एक एक भाव पीछे चले जाएंगे। यह दोनों छाया ग्रह हमेशा वक्री अवस्था में ही गोचर करते हैं, इसलिए राहु छठे भाव में प्रवेश कर जाएगा तो केतु द्वादश भाव पर प्रवेश कर जाएगा। दाम्पत्य भाव से राहु केतु का प्रभाव हटते ही दाम्पत्य सुख में वृद्धि होगी। जीवन साथी के साथ संबंधों में मधुरता तथा तालमेल बढ़ेगी। व्यापार में तेजी आएगी। उधर छठे भाव पर राहु का गोचर उत्तम है। बाहुबली राहु शत्रु स्थान पर शत्रु नाशक का कार्य करेगा। शत्रु आपके प्रभाव से प्रभावित हैं, भयभीत रहेंगे तथा पूर्ण रूप से आपके नियंत्रण में रहेंगे। शत्रुओं के साथ रोग एवं ऋण से भी छुटकारा मिलेगा। द्वादश भाव पर राहु एवं केतु के प्रभाव से विदेश से संबंध स्थापित होंगे। विदेश से जुड़े दोस्तों को इसका लाभ मिलेगा। केतु के प्रभाव से योग, साधना, ध्यान और अध्यात्म के प्रति रुचि उत्पन्न होगी। कुल मिलाकर राहु एवं केतु का राशि परिवर्तन भी अनुकूल रहेगा। दोस्तों अब बात करते हैं शनि की। शनि आपकी राशि के तृतीय भाव पर गोचर कर रहा है। तृतीय भाव पर शनि का गोचर बहुत ही उत्तम है। तृतीय भाव साहस एवं पराक्रम से संबंधित भाव है। शनि का इस भाव पर गोचर आपको भी बना रहा है साहसी एवं पराक्रमी। आपका आत्मविश्वास बहुत अच्छा बना हुआ है। मेहनत पसंद शनि के प्रभाव से आप किसी भी प्रकार की मेहनत के कार्यों से पीछे नहीं हटेंगे। मेहनत, पराक्रम और प्रयासों से सफलता एवं उन्नति प्राप्त करेंगे। आपकी गणना समाज के महत्वपूर्ण एवं प्रभावशाली लोगों में होगी। सब आपको सम्मान की दृष्टि से देखेंगे। पराक्रम भाव पर शनि पराक्रम और यश की वृद्धि करेंगे। नव वर्ष में ज्यादातर शनि पराक्रम भाव पर ही गोचरस्थ रहेंगे। शनि का यह गोचर सकारात्मक है। उनतीस अप्रैल से लेकर बारह जुलाई तक शनि आपकी राशि के चतुर्थ भाव पर गोचर करेंगे। इस गोचर को चतुर्थ डया और कंटक शनि के नाम से भी जाना जाता है। यह नकारात्मक ऊर्जा पैदा करता है, परंतु आपकी राशि के चतुर्थ भाव पर शनि अपनी ही राशि कुंभ में विराजमान रहेंगे तथा शश नामक पंच महापुरुष योग का निर्माण करेंगे। दोस्तों इसलिए आपकी राशि के चतुर्थ स्थान पर शनि सकारात्मक ऊर्जा पैदा करेंगे। इस अवधि में आप घर, माँ और मातृभूमि से कहीं दूर दराज के इलाकों या विदेश तक की यात्रा पर जा सकते हैं। सब कुछ होते हुए भी पूर्ण रूप से संतुष्ट नजर नहीं आएंगे। मन कभी-कभी सबसे दूर एकांत में रहना पसंद करेगा। यह शनि भू संपत्ति का स्वामी बना सकता है।
शश योग आपके मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि करेगा। इस समय माता जी के साथ स्नेह एवं मधुरता में किसी भी प्रकार की कोई कमी ना करें तथा शनि संबंधित वस्तुओं का दान पुण्य करते रहें। 12 जुलाई को शनि वक्री अवस्था के कारणवश एक बार फिर पराक्रम भाव में प्रवेश कर जाएगा तथा शेष वर्ष पराक्रम भाव पर ही संचार करेगा। यह आपके पराक्रम और आत्मविश्वास में वृद्धि करेगा, कार्यक्षमता में वृद्धि होगी, आपका प्रभाव बढ़ेगा तथा एक उत्तम ग्रह गोचरीय स्थिति के साथ आप शेष वर्ष प्रसन्नतापूर्वक व्यतीत करेंगे। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसी लगी, लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।